कक्षा में औसत वजन कितना है? ट्वेंटी फोर किलोग्राम है। जब एक लड़का जिसका वजन थर्टी सिक्स किलोग्राम है क्लास को छोड़ता है और नया लड़का जिसका वजन थर्टी किलोग्राम है क्लास में शामिल होता है तो वजन जो है तैंतीस किलोग्राम हो जा ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव किलोग्राम हो जाता है। तो कक्षा में कितने लड़के थे? अब देखो एवरेज कितना था? ट्वेंटी फाइव मान लेते हैं नंबर्स ऑफ़ स्टूडेंट भी ट्वेंटी फाइव हो रहे होंगे, ठीक है? क्योंकि पर का हम एक मानेंगे तो एवरेज कितना होगा? ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फोर होगा, ठीक है? तो इस, ये मैंने मान लिया। अब यहाँ से देखो भाई, अब यहाँ से ये देखो आप कि थर्टी सिक्स किलोग्राम वाला जो लड़का है ये जा रहा है और थर्टी किलोग्राम वाला जो लड़का है ये आ रहा है, यानी कि यहाँ पर एवरेज में कमी कितना सा होगा भाई? कमी कितना का होगा आपका? ये छः छः बारह का कमी होगा और यहाँ पर प्लस कितना का होगा? छः का प्लस होगा। यानी कि ओवरऑल आप देखोगे कि एवरेज में कमी आ रही है, यहाँ पर दे रखा है एवरेज में कमी कितना का है? ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव का कमी आ रहा है। ये चीज़ हमें दे रखी है, मेंशन कर रखी है। यानी कि एवरेज कितना घट रहा है? पॉइंट फाइव घट रहा है और यहाँ पर लड़के के वजन में कितना का डिफरेंस आ रहा है? छः का डिफरेंस आ रहा है। इसको क्या करेंगे हम? लड़के के बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है? छः का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। और वजन, औसत वजन में कितना आ रहा है? पॉइंट फाइव का डिफरेंस आ रहा है, तो बटे में करेंगे पॉइंट फाइव। अब ये जो आएगा लड़के की वो क्वांटिटी आएगी जो लड़के छोड़ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ से देखो भाई, ये हो जाएगा कितना आपका बारह, और टोटल हमने कितना मान के चला था? ट्वेंटी फोर लड़के, और कमी कितनी के लिए? बारह का कमी आ रही है, तो बस ट्वेंटी फोर, क्योंकि यहाँ पर माइनस छः बढ़ा था ना, ट्वेंटी फोर माइनस का बारह कर दो, ये कितना हो जाएगा आपका बारह। तो जो कक्षा में लड़के हैं वो कितने लड़के हैं? बारह लड़के हैं। ये तो एक मेथड हो गया, ठीक है। दूसरा जो बेसिक तरीका है, आप इसको ऐसे भी कर सकते हो। मान लो कि क्लास में लड़के कितने हैं? एन लड़के हैं, ठीक है। तो वेट कितना हो जाएगा इनका, सम कितना हो जाएगा? सम हो जाएगा ट्वेंटी फोर एन हो जाएगा ना। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये देखो भाई कि थर्टी सिक्स वाला छोड़ छोड़ रहा है, थर्टी वाला आ रहा है, ठीक है। और एवरेज में परिवर्तन कितना कर रहा है? ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव का। हम जानते हैं कि टोटल नंबर को ऐड करेंगे और बट और बटे में नंबर से डिवाइड करेंगे तो ये एवरेज निकल कर आएगा। तो ट्वेंटी फोर एन, ठीक है, twenty four N twenty four N कौन जा रहा है? थर्टी सिक्स वाला जा रहा है, और आ के कौन रहा है? थर्टी वाला आ रहा है। और नंबर पर स्टूडेंट कितने हैं? एन है, बराबर कितने हो जाएंगे? एवरेज कितना है? ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव। तो बेसिकली ये जो चीज़ है ना, इसी को मैंने यहाँ पर शॉर्ट में करके लिखा है इस तरीके से कि ट्वेंटी फोर मार्क्स जो लड़के हैं इनमें से क्या हो रहा है कि थर्टी सिक्स वाला जा रहा है और थर्टी वाला आ रहा है, तो यहाँ पर माइनस बारह का कमी करेगा या प्लस सिक्स का कमी करेगा, यानी कि ओवरऑल माइनस सिक्स का कमी होगा किस पर? एवरेज पर, जो कि एवरेज हमें दे रखा है कितना? ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव, बटे में कर देंगे इनका डिफरेंस कितना है? पॉइंट फाइव का, तो बटे में कर देंगे पॉइंट फाइव। जब मैंने किया तो ये वैल्यू आई माइनस बारह में, तो हमने जो स्टूडेंट की संख्या मान के रखी थी ट्वेंटी फोर मान के रखी थी, तो यहाँ पर माइनस बारह को हम यहाँ से माइनस कर देंगे, यहाँ पर प्लस में वैल्यू आती है तो इसको प्लस करते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका बारह। तो कक्षा में लड़के कितने थे? बारह लड़के थे, ऑप्शन नंबर वन। आप इसको सॉल्व भी करोगे तो वही आंसर आएगा आपका।